तो चलिए दोस्तों, आज बात करेंगे एक रिजर्व बैंक का नया नोटिफिकेशन आया है रिगार्डिंग personal loan, उसके बारे में। Moratorium 3.0 लेने के लिए आपको क्या करना है, eligibility क्या है, प्रोसेस क्या है, डॉक्यूमेंटेशन क्या क्या लगेगा और इसमें benifit क्या क्या आपको मिलेगा, वो सारा कुछ इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं। दोस्तों मैं हूं हसन, आप देख रहे हो you need to know. Video को दोस्तों कंप्लीट देखिए, कंप्लीट देखने के बाद आपका जो भी राय है, सुझाव है, कमेंट है, जो भी है आप बताइए मुझे कमेंट में। सो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पे ऐसे ही moratorium रिलेटेड लेटेस्ट update और credit card banking finance related video के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना ब्राउज़र पर जाना है और टाइप करना है RBI नोटिफिकेशन। जैसे टाइप करेंगे जो पहला वेबसाइट है उस पर आपको क्लिक करना है। वेबसाइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो भी प्रेस रिलीज़ हुआ था 6 अगस्त को, उसके जो लिस्ट है वो आपको ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे। और लास्ट वाला जो पॉइंट है ना, resolution framework for COVID nineteen related stress, इस पर जो पीडीएफ का साइन है इस पर आपको क्लिक करना है और डाउनलोड कर लीजिए पीडीएफ को। पीडीएफ डाउनलोड होने के बाद यहाँ पे एक एनेक्सचर खुलेगा, बहुत सारा पेज है, 16 पेज का है। तो यहाँ पे आपको पेज नंबर 4 पे आना है, जहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे देखिए एनेक्सचर नंबर ए जो लिखा है, अब मैं आपको दिखा रहा हूँ थोड़ा जूम करके, resolution of stress in personal loan. So personal loan के लिए कुछ गाइडलाइन दिया गया है कि personal loan के लिए 31 अगस्त के बाद अगर कोई पेमेंट नहीं कर पा रहे, स्ट्रेस है, तो उसके लिए क्या-क्या कंडीशन है, क्या-क्या eligibility है। दोस्तों देखिए, सबसे इसको मैं आगे डिटेल्स में, पर उससे पहले मैं दो तीन चीज़ बताना चाहूँगा। मैं लास्ट दो वीडियो में moratorium का जो वीडियो मैंने दो बनाया उसमें मैं एक चीज़ हमेशा बता रहा हूँ कि इस बार जो moratorium मिलने वाला है वो सबको नहीं मिलने वाला, अंधाधुन नहीं मिलने वाला। मतलब जो लोग ऑलरेडी, ऐसे भी लोग थे जिनके इनकम सोर्स रेगुलर थे, उन लोगों ने भी moratorium लिया, क्योंकि इस बार का moratorium में ऐसा कोई गाइडलाइन नहीं था। लेकिन अभी जो मिलने वाला है उसमें गाइडलाइन इसीलिए बनाया गया कि वो मिसयूज़ ना हो, एक्चुअल में जो लोग इम्पैक्टेड हुआ है उन्हीं को ही दिया जाए, जिससे कि बैंक के ऊपर भी थोड़ा राहत मतलब कम हो, स्ट्रेस कम हो, और जो एक्चुअल में जो इम्पैक्टेड हुआ है उसके ऊपर भी थोड़ा राहत हो, क्योंकि सब लोग अगर ले लेगा तो बैंक के ऊपर प्रेशर बन जाएगा ना, तो बैंक का भी प्रेशर कम होगा। और जो लोग एक्चुअल में जो लोग इम्पैक्टेड है उनको अगर benifit मिले 3 महीने की जगह 6 महीने, 6 महीने की जगह 1 साल भी मिले तो उनका भी राहत होगा। तो इसके दोनों को बैलेंस करते हुए रिजर्व बैंक ने ये गाइडलाइन जो है, पॉलिसीज़ जो है बना रहे हैं, और उसमें क्या-क्या है डिटेल्स आप अभी चेक कर लीजिएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले जो कंडीशन की बात करें, कंडीशन पॉइंट नंबर 1 में बोला गया है कि ये जो कंडीशन है इंडिविजुअल बोरोवर के लिए है, इंडिविजुअल जिसने लोन लिया उसके लिए ये एनेक्सचर दिया गया है। दूसरा है कि आप लोन कंपनी के एम्प्लॉयज़ नहीं होना चाहिए, मतलब सेम कंपनी से आपने लोन लिया उसी कंपनी के एम्प्लॉय है तो आपके लिए ये eligibility नहीं है।
सेकंड जो है, ये कंडीशन बहुत पुराना भी है कि आपका लोन अगर फेबररी से ड्यू है तो आपको एलिजिबल नहीं है। अगर मार्च से ड्यू है, मतलब मार्च एक तारीख तक अगर आपका ड्यू है तो ही आपको मिलेगा। मतलब फेबररी महीने का किसी ने ईएमआई नहीं भर पा रहे तो उसके लिए ये फ्रेमवर्क नहीं है, ये गाइडलाइन नहीं है। उसके बाद eligibility यहाँ पे एक पॉइंट नंबर सेवन पे क्या लिखा है कि जिसने लोन लिया और जिसने लोन दिया, मतलब लोन कंपनी और बोरोवर, दोनों का एग्रीमेंट के ऊपर ही ये मिलेगा benifit. अभी क्या हो रहा था, अभी बहुत लोग होगा जिन लोग पेमेंट नहीं कर रहे थे ऑटोमेटिक उनको moratorium मिल जा रहा था। तो अभी ऐसा नहीं होने वाला है, जब तक आप अप्लाई नहीं करोगे तब तक आपको ये benifit नहीं मिलने वाला है। दूसरा सो दोस्तों, अप्लाई करने से ही नहीं मिलेगा, बैंक भी उसको वैलिडेट करेगा और बैंक चेक करेगा कि एक्चुअल में आप इम्पैक्टेड हो कि नहीं हो। सो वो चेक करने के बाद ही आपको मिलेगा। आप बात करते हैं दोस्तों benifit इसमें क्या क्या मिलेगा। और उससे पहले थोड़ा एक पॉइंट बताना चाहूँगा दोस्तों, ये जो अप्लाई करने का आखिरी टाइम होगा दिसंबर इकतीस दो हज़ार बीस। जी, दिसंबर इकतीस दो हज़ार बीस से पहले पहले आपको ये अप्लाई करना है कि हाँ मैं स्ट्रेस हूँ, मुझे लोन नहीं दे पा रहा हूँ, मेरा सैलरी नहीं आ रहा, जॉब जॉब चला गया है, बिजनेस डाउन है, तो इकतीस दिसंबर 2020 से पहले पहले अप्लाई करना पड़ेगा। और, और इसका मैक्सिमम इंप्लीमेंटेशन जो टाइम रहेगा बैंक के पास वो रहेगा 90 डेज़। जी दोस्तों, 90 डेज़ के अंदर बैंक को वो इम्प्लीमेंट करना ही है जो भी benifit का डिटेल्स है। अभी बात करते हैं benifit इसमें क्या क्या है, उससे पहले मैं बात कर लेता हूँ कि eligibility क्या क्या है। देखिए दोस्तों, eligibility सबसे पहले तो मैंने दो पॉइंट मैंने बताया यहाँ पे लिखा है। तीसरा जो है, नॉर्मली अगर कि कोई सैलरीड पर्सन है तो उसके लिए दो डॉक्यूमेंटेशन मांगेगा। एक तो आपका सैलरी स्लिप मांगेगा लास्ट तीन चार छः छः महीने का कि आपका सैलरी आ नहीं रहा है या फिर कम आ रही है या फिर रेगुलर नहीं आ रहा है, जो भी है। और दूसरा है आपका बैंक स्टेटमेंट कि वो सैलरी जो जो अकाउंट में जा रहा है उस बैंक स्टेटमेंट भी चेक करेगा। सो उस तरीके से आप प्रूव कर सकते हो कि आपका जॉब नहीं है, सैलरी नहीं है, व्हाटएवर। और जो लोग बिजनेसमैन है उन लोगों का बैंक स्टेटमेंट मांगा जाएगा। सो इस तरीके से वो लोग डॉक्यूमेंटेशन होगा, डॉक्यूमेंटेशन मांगेगा कि आपका इनकम प्रूफ एक्चुअल में इम्पैक्ट हुआ है इनकम कोविड के चलते, तो वो वैलिडेशन होगा, डॉक्यूमेंट्स ये ये लगेगा। अब बात करें दोस्तों benifit एक्चुअल में क्या क्या मिलने वाला है। देखिए दोस्तों, बैंक के पास जो जो ऑप्शन दिया गया है benifit का, उसमें काफ़ी लंबा लिस्ट है, लेकिन जो मेन मेन जो पॉइंट है मैं आपको बता रहा हूँ, और उसमें कुछ चीज़ ध्यान से पढ़िए। नौ नंबर जो पॉइंट है ना, बहुत एकदम इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए दोस्तों, इसमें क्लियरली लिखा है कि आपको इंटरेस्ट के ऊपर जो है benifit मिल सकता है, मतलब इंटरेस्ट अगर अगर आपका हाई है तो वो कम कर दिया जाए, तो जिससे कि आपका ईएमआई अमाउंट भी कम हो जाएगा, या फिर लोन का टेनरिटी भी घट जाएगा, या फिर आपका ईएमआई अमाउंट के ऊपर भी आपको मिल सकता है कि ईएमआई अमाउंट आपका ज़्यादा है, आप उतना नहीं भर सकते हो, कम भी हो सकता है। या फिर आपको जो है दूसरा कोई लोन भी, अनदर क्रेडिट भी आपको मिल सकता है कि आपको आपका लोन जो पहले दिया तो ख़त्म हो गया, अभी बिजनेस चलाने के लिए पैसा नहीं है, तो दूसरा छोटा मोटा एक लोन भी आपको दिया जा सकता है। और यहाँ पे जो मेन पॉइंट देखिए दोस्तों, और क्या लिखा है Granting moratorium, granting of moratorium. So moratorium भी आपको मिल सकता है। कैसे मिलेगा मैं बता देता हूँ। एग्जाम्पल, आपके पास जॉब नहीं है, आपका जॉब आपके पास जॉब नहीं है, आप जॉब लॉस हो, तो आपका जॉब लॉस मतलब आपका इनकम सोर्स तो जीरो हो गया ना। तो अगर आपका इनकम सोर्स जीरो हो गया, अगर आपका लोन रिस्ट्रक्चरिंग का ऑप्शन दिया जाता है, मतलब मान के चलिए आपका दस हज़ार की ई एम आई तो आपको बोले भाई पाँच हज़ार कर देता हूँ, या फिर आपका इंटरेस्ट कम करके बोल रहा है ठीक है आपका नौ हज़ार पाँच सौ हो गया, पाँच सौ पाँच सौ इंटरेस्ट इंटरेस्ट कम कर दिया तो आपका ई एम आई अमाउंट कम होगा। क्या आप दे सकते हो? नहीं दे सकते हो ना, क्योंकि आपके पास तो इनकम है ही नहीं, आप तो जॉब करते ही नहीं हो, जो मतलब जॉब ही नहीं है आपके पास, जॉब ही नहीं है तो आपको इनकम नहीं आएगा ना। तो उन, उनके लिए जिनका पास इनकम जीरो हो चुका है तो उनके लिए जो है moratorium का ऑप्शन बैंक प्रोवाइड करेगा कि हाँ ये बोरोवर के पास इनकम ही नहीं है तो इसको moratorium देने के अलावा कोई उपाय नहीं है। हाँ, अभी जिसका सैलरी जो है कम आ चुका, मतलब कम आ रहा है, सैलरी कट हो रहा है, बीस हज़ार आ रहा था, पंद्रह हज़ार, अठारह हज़ार है, तो उसके लिए जो है ये ऑप्शन रहेगा कि भाई आपका ई एम आई अमाउंट कम कर दिया जाए, टेनरिटी बढ़ा दिया जाए, या फिर इंटरेस्ट थोड़ा कम कर दिया जाए जिससे कि आपका ई एम आई अमाउंट घट जाए। तो वो बैंक चेक करेगा कि आपका इनकम सोर्स, यहाँ पे वो लाइन मेंशन भी है, base on the assessment, base base on an assessment of income streams of the borrower. ये क्लियर लाइन गाइडलाइन में लिखा है रिजर्व बैंक ने, इनकम कितना हो रहा है या फिर इनकम किस तरीके से हो रहा है या फिर इनकम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वो सारा कुछ देखने के बाद आपको benifit मिला जाएगा कि आपको कौन सा एक्चुअल में दिया जाए। सो सो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद वाला लाइन जो पढ़ी, जो मैंने थंबनेल में भी लिखा था कि subject to a maximum of two years, ये लाइन दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है कि बैंक के पास ये अथॉरिटी रहेगा दो साल तक के लिए आपको ये benifit, ये सारा इसमें से जो भी benifit आपको बताया इसमें से कुछ भी आपको benifit दिया जा सकता है कि दो साल के लिए इम्प्लीमेंटेड होगा। अभी दोस्तों इसमें एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, दो साल तक अगर बैंक कोई देता है तो उसको बैंक को भी घाटा उठाना हो सकता है। अभी दोस्तों देखिए दो साल तक तो moratorium तो आपको नहीं मिलेगा डेफिनेटली, दो साल तक कोई भी कंपनी या बैंक moratorium तो आपको नहीं देगा। लेकिन हाँ ये हो सकता है कि आपका लोन रिस्ट्रक्चरिंग करके आपको ईएमआई घटा दिया जाए, जो कि दो साल तक आपको वो कम ईएमआई में आप भर सकते हो। अभी क्वेश्चन आता है कि बैंक क्यों देगा? आपको लगेगा कि बैंक के पास आ जाएगा तो बैंक तो नहीं देगा ना ये सब benifit. लेकिन उसका जवाब में मैं इतना बताना चाहूँगा, देखिए दोस्तों कुछ दिन पहले तक जो है एनपीए का नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो बैड लोन का जो डेफिनेशन था वो 90 डेज़ का था कि 90 दिनों तक अगर कोई बोरोवर जो लोन लिया वो अगर पैसा नहीं देता तो उसको एनपीए के हिसाब से ट्रीट किया जाता था, जो कि बैंक के ऊपर अब प्रेशर बिल्ड होता था कि बैंक के ऊपर अगर ज़्यादा एनपीए बढ़ जाता तो बैंक के ऊपर क्वेश्चन मार्क हो जाता था, रिजर्व बैंक प्रेशर बिल्ड करता था। तो उसको क्या किया, क्योंकि moratorium छः महीने तक चला, तो छः महीने तक अगर कस्टमर ने moratorium लेके रखा है तो छः महीने तक तो पेमेंट नहीं आया ना, तो फिर उस वो क्या एनपीए में जाएगा? नहीं जाएगा, क्योंकि वो रिजर्व बैंक ने गाइडलाइन ही चेंज कर दिया, उसको एक सौ अस्सी दिन करा दिया। तो अगर ये सब चीज़ दे रहा है रिजर्व बैंक बना के बैंक को कि आप दो साल तक उसको रिलीफ दे सकते हो, तो अगर कस्टमर को उस प्लान के अंदर अगर बैंक उस प्लान को अगर benifit अगर जो देता है, ये जो रिलैक्सेशन वाला जो प्लान है जो रिजर्व बैंक ने खुद बनाया है, वो अगर प्लान देता है किसी कस्टमर को तो वो डेफिनेटली वो एनपीए के अंदर नहीं जाएगा। तो बैंक भी कोशिश करेगा कि आपको वो प्लान दिया जाए जो जेन्युइन है उसको दिया जाए, क्योंकि नहीं देगा तो वो लोन जो है एनपीए के अंदर काउंट होगा। तो बैंक कभी भी नहीं चाहेगा कि अपना जो लोन है वो एनपीए के अंदर चला जाए। तो बैंक का भी मजबूरी है ये बेनिफिट आपको देने का। तो अगर कोई लोग आपको डरा रहा है कि कुछ नहीं देगा बैंक, वो करेगा, टॉर्चरिंग करेगा, जी बैंक कोशिश करेगा पहले आपको आपसे वसूलने का। अगर जब देखेगा कि बैंक हाँ ये जेन्युइन है, ये नहीं दे सकता, तो ये जो भी मैंने benifit बोला इसमें से कुछ ना कुछ तक वो देना ही पड़ेगा बैंक को। सो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है दोस्तों। जो भी इश्यूज़ है आप क्लियरली बैंक को बताओ, अपना प्रूफ जो डॉक्यूमेंट्स है दिखाओ। बैंक जो भी करेंगे दोस्तों फ़ोन में मत करिए, क्लियर कट ईमेल करिए, मेल में लिखिए, डॉक्यूमेंटेशन रखिए। बैंक नहीं मान रहे, नहीं दे रहे benifit, एक महीने वेट करिए, उसके बाद रिजर्व बैंक को कंप्लेंट ठोकिए। अगर आप चाहते कि रिजर्व बैंक को क्या कंप्लेंट कैसे लिखना है, इसके बारे में मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। लेकिन टेंशन मत लीजिए दोस्तों, ये कोई कुछ टेंशन लेने की बात नहीं है। सिर्फ अकेले आप, मैं पहले मैंने शुरू में भी बताया था, आप अकेले नहीं हो, हम सब आपके साथ हैं, क्योंकि आप अकेले नहीं हो, पूरे इंडिया में करोड़ों लोग का यही सिचुएशन है जो आपका भी है। सो दोस्तों हम मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।